नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो आज इन्वेस्ट करो कल आराम करो कंसेप्ट के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले Shalimar Productions के बारे में जो स्टॉक का प्राइस है लगभग 55 पैसे के आसपास स्टॉक का प्राइस है। और आपने देखा रहेगा आज के दिन में बहुत ही बड़ा लोअर सर्किट लगा था, उसके पीछे का रीज़न यहाँ पे कंपनी ने यहाँ पे Board Meeting कंडक्ट किया था, उसके वजह से यहाँ पे इतना बड़ा स्ट्रांग लोअर सर्किट लगा है। तो इसके पीछे का लॉजिक क्या है, Board Meeting में क्या हो चुका है, पूरे डिटेल में स्टडी करने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में डिस्क्लेमर, बहुत मतलब बहुत ही ज़्यादा रिस्की कंपनी है, मार्केट कैप सिर्फ यहाँ पे 54 करोड़ के आसपास है। तो ऐसे स्टॉक बहुत ही ज़्यादा रिस्की रहते हैं, लेकिन इसका उल्टा भी रहते हैं, यहाँ पे रिवॉर्ड भी मिल सकता है, लेकिन रिवॉर्ड के चक्कर में ऐसे स्टॉक में ज़्यादा पैसा मत लगाए, क्योंकि ऐसे स्टॉक आगे जाके डूबने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा रहते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को पता रहेगा जो Shalimar Productions, इनका जो मेन बिजनेस है यहाँ पे कौन से सेक्टर में कंपनी काम करते, मीडिया सेक्टर में कंपनी काम करते, जैसे कि छोटे-छोटे फिल्म बनाना या फिर जो सीरियल रहते टीवी पे उसको बनाने का काम यहाँ पे Shalimar Productions company करते। देखा जाए तो इनका जो मेन बिजनेस है ठीक-ठाक बिजनेस है, इतना कुछ खास भी नहीं, इतना कुछ ख़राब भी नहीं। आगे जाके थोड़ा बहुत बाउंस बैक कर सकते हैं, क्योंकि इंडिया में ऐसे जो बिजनेस है इसको थोड़ी बहुत ग्रोथ है, लेकिन यहाँ पे टक्कर देने वाले भी इसके कॉम्पिटिटर बहुत ही तगड़े। ये तो हो गए कंपनी के बिजनेस के बारे में। तो यहाँ पे कंपनी ने कौन सा मीटिंग कंडक्ट किया था 28 अक्टूबर को, यहाँ पे कंपनी ने क्वार्टर टू के रिजल्ट डिक्लेयर किए थे। और आप लोगों को पता रहेगा छोटी कंपनी के लिए quarterly रिजल्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट रहते हैं। अगर छोटी कंपनी के quarterly रिजल्ट बहुत ही ख़राब आ रहे तो आने वाले समय में ऐसे कंपनी जो रहते डूबने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस रहते। तो चले देख लेते हैं ऐसा क्या हुआ है क्वार्टर टू के रिजल्ट में। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो पहला कॉलम दिख रहा है यहाँ पे इस बार के क्वार्टर टू के रिजल्ट है, यहाँ पे मिडल कॉलम दिख रहा है यानी कि पिछले क्वार्टर की यानी कि क्वार्टर वन के रिजल्ट है, और जो लास्ट कॉलम दिख रहा है यहाँ पे है रिजल्ट पिछले साल के क्वार्टर टू के रिजल्ट है। तो हम लोग यहाँ पे कंपैरिजन कर लेते हैं एग्जैक्टली कंपनी को क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है, घाटा हुआ है। 101% चांसेस है कि कंपनी को घाटा हो रहेगा क्योंकि स्ट्रांग लोअर सर्किट लगा है। तो इसकी वजह से ऐसे स्टॉक में कभी भी बुरी खबर आती है तो ऑपरेटर ऐसे स्टॉक को बहुत ही ज़्यादा पटक देते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कंपनी को टोटल इनकम कितना हुआ है, यहाँ पे पढ़ सकते हैं इस क्वार्टर में 36.84 करोड़ का नेट सॉरी टोटल इनकम हुआ है। पिछले क्वार्टर में कितना होता 70.70, मतलब बहुत ही अच्छा होता। और इससे पहले के लास्ट के ईयर के क्वार्टर टू में क्या होता 143 करोड़ के आसपास इनको यहाँ पे जो टोटल इनकम हुआ था। ये तो हो गया टोटल इनकम के बारे में। तो आप लोग देख सकते हैं इनकम में क्वार्टर टू क्वार्टर और जो ईयर टू ईयर है बहुत ही ज़्यादा गिरावट दिख रहे हैं। तो आगे जाके देखते हैं कि कंपनी ने एक्सपेंसेस कितने किए। तो यहाँ पे टोटल एक्सपेंसेस देख सकते हैं कंपनी के, तो इस क्वार्टर में 51 करोड़ के आसपास खर्चे हुए, लास्ट क्वार्टर में 68 के आसपास हो गए थे और इससे पहले 138 हुआ था, मतलब लास्ट ईयर के क्वार्टर टू में। देखा जाए तो कंपनी के खर्चे भी कंट्रोल में, ये तो एक अच्छी बात है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, कंपनी को एग्जैक्टली नेट प्रॉफिट कितना है। नेट प्रॉफिट मतलब होता क्या है, यहाँ पे सब कुछ एक्सपेंसेस देने के बाद, एम्प्लॉय की सैलरी देने के बाद, छोटे मोटे खर्चे देने के बाद कंपनी के हाथ में जो प्रॉफिट बचता है उसको नेट प्रॉफिट कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। अगर छोटे कंपनी को नेट प्रॉफिट निगेटिव है या फिर घाटे में जा रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो सकता है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं सात नंबर का line, net profit loss for the period. अगर यहाँ पे बैलेंस शीट में या फिर quarterly रिजल्ट में आंकड़े कोई ब्रैकेट में दिखते तो आप लोग बोल सकते हैं कंपनी को घाटा हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस क्वार्टर में जो आंकड़े बोलोगे यहाँ पे ब्रैकेट में दिख रहे हैं कंपनी को 14.30 करोड़ का घाटा हुआ है। बहुत ही खराब बात है। पिछले क्वार्टर में क्या होता, कंपनी को प्रॉफिट हुआ था 2.22 के आसपास प्रॉफिट होता और इससे पहले के क्वार्टर टू में जो लास्ट ईयर के लगभग पाँच करोड़ के आसपास यहाँ पे नेट प्रॉफिट हुआ। मतलब देख सकते हैं क्वार्टर टू क्वार्टर और जो ईयर टू ईयर है बहुत ही ज़्यादा गिरावट दिख रही है। कंपनी डायरेक्ट प्रॉफिट से लॉस में चली गई। देखा जाए तो कंपनी के लिए और शेयर होल्डर के लिए बहुत ही ख़राब न्यूज़ है, क्योंकि छोटी कंपनी है, ऐसे स्टॉक में ज़्यादा नेट प्रॉफिट दिखना चाहिए, लेकिन उल्टा होगा, इसके से आज के दिन में लोअर सर्किट लगा है। तो आने वाले समय में आपको क्या करना है, क्वार्टर रिजल्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे नेक्स्ट क्वार्टर के, क्वार्टर थ्री के। अगर उसमें कुछ अच्छी ग्रोथ दिखते तो जाके इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन अभी तो फिलहाल इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा रिस्की स्टॉक है। आने वाले समय में स्टॉक लगातार लोअर सर्किट में गिरने के भी चांसेस है। तो यहाँ पे अगर आप पुराने शेयर रहेंगे टॉप लेवल पे अटके रहेंगे, अभी तो फिलहाल आप स्टॉक बेच नहीं पाएंगे क्योंकि स्टॉक लोअर सर्किट में गिर रहा है। तो यहाँ पे थोड़ी बहुत आपको यहाँ पे चांस मिलता है तो एग्जिट कर सकते हैं, लेकिन आपके खुद के स्टडी के ऊपर। ये तो था आज का breaking news. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।